जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 और 18 नवंबर 2022 के धनु राशि फल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले इन दो दिनों के पंचांग के बारे में। 17 नवंबर 2022 कृष्ण पक्ष का गुरुवार का दिन होगा। अष्टमी तिथि सुबह नौ सात बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी, फिर नौमी तिथि शुरू हो जाएगी। इंद्र योग अगले दिन सुबह एक बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। इसके बाद पूर्वा फागुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव वृश्चिक राशि में विराजमान होंगे, चंद्रदेव सिंह राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट से दोपहर दो बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। बात करें 18 नवंबर की तो कृष्ण पक्ष का शुक्रवार का दिन होगा। नौमी तिथि सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी, फिर दसवीं तिथि शुरू हो जाएगी। वैधृति योग अगले दिन सुबह एक बजकर नौ मिनट तक रहेगा। इसके बाद विस्कुंभ योग शुरू हो जाएगा। पूर्वा फागुनी नक्षत्र रात ग्यारह बजकर आठ मिनट तक रहेगा। इसके बाद उत्तरा फागुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव वृश्चिक राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव सुबह पांच बजकर उनतीस मिनट तक सिंह राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद कन्या राशि में गोचर कर जाएँगे। राहुकाल का समय सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छह मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। दोस्तों 17 और 18 नवंबर को चंद्रमा आपके नवम और दसम भाव में विराजमान होगा। बात करें जब चंद्रमा आपके नवम भाव में विराजमान होगा तो नौवां घर बृहस्पति से संबंधित होता है, जो चंद्रमा का परम मित्र है, और यहाँ बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में विराजमान है।
जो आपके परिवार का सुख का कारक है। तो ऐसे में देवगुरु बृहस्पति की कृपा से परिवार में खुशियों का आगमन होगा। माता की ओर से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। इस दौरान आपको भवन, भूमि, वाहन, प्रॉपर्टी आदि का सुख प्राप्त होगा। और यहाँ देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके व्यापार व्यवसाय पर भी होगी, जिससे आपको अपने व्यापार व्यवसाय में अच्छा फ़ायदा होगा, उन्नति के अच्छे अवसर मिलेंगे। साथ ही चंद्रमा आपके भाग्य भाव में है तो इस दौरान आपका भाग्य मज़बूत होगा। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। गुरुजनों का, पिता का, बड़े भाई बहनों का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा। और यहाँ आप किसी धार्मिक यात्रा पर जाने का प्लान कर सकते हैं। और धर्म कर्म के प्रति आपका रुझान ज़्यादा होगा। और यहाँ चंद्रमा की पूर्ण दृष्टि आपकी तृतीय भाव पर होगी, जिससे आपको किसी छोटी यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। भाई बहनों का पूर्ण सपोर्ट मिलेगा, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। इस दौरान आप अपनी सूझबूझ से हर समस्या का समाधान निकालने में सक्षम होंगे। तो यहाँ चंद्रमा और बृहस्पति से संबंधित, दोनों ग्रहों से संबंधित लक्षण और सुविधाओं को आप ग्रहण करेंगे। साथ ही अच्छे आचरण के होंगे, मन से धार्मिक होंगे, धार्मिक कृत्यों और तीर्थ यात्राओं से प्रेम करने वाले होंगे। इस दौरान धन संबंधी सभी समस्याएँ खत्म होंगी, धन की कोई कमी नहीं होगी और संतान सुख में वृद्धि होगी। तो यहाँ चंद्रमा की स्थिति आपके लिए काफ़ी अनुकूल साबित होगी। चंद्रमा की स्थिति यहाँ आपको कुछ विशेष कार्य करने की क्षमता प्रदान करेगी। आपको अपनी क्षमता को पहचानने की आवश्यकता होगी। आप जिस कार्य को करेंगे, वहाँ आपको सफलता अवश्य मिलेगी। साथ ही समाज के लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। इस दौरान कई बार आपका स्वभाव जिद्दी हो सकता है। आप जहाँ भी कार्य करेंगे, देर सवेर सम्मान अवश्य मिलेगा। सरकार से जुड़ा व्यक्ति आपको सम्मानित कर सकता है। और यह समय शारीरिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। सर्दी, जुकाम जैसी कोई छोटी मोटी परेशानी इस दौरान आपको हो सकती है तो थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। बात करें जब चंद्रमा आपके दसम भाव में होगा तो दसवां घर हर तरीके से शनि द्वारा शासित होता है और यह घर चौथे घर के द्वारा देखा जाता है, जो चंद्रमा द्वारा शासित होता है। और यहाँ शनि आपके धन भाव में, द्वितीय भाव में सीधी चाल से चल रहे हैं।
और उनकी दृष्टि आपके अष्टम भाव पर है, जो आपके छठे और दसवें भाव पर भी दृष्टि डाल रहे हैं। तो ऐसे में आपको धन कमाने के नए अवसर प्राप्त होंगे, धन संबंधी समस्याएँ खत्म होंगी, व्यापार व्यवसाय में अच्छी उन्नति के अवसर आपको मिलेंगे। आपको किसी भी मौके को हाथ से नहीं जाने देंगे। और इस राशि के जो लोग मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, मेडिकल स्टोर चला रहे हैं, नर्सिंग स्टाफ से हैं या डॉक्टर हैं, इस दौरान प्रसिद्धि प्राप्त करेंगे और अच्छा धन कमाने में भी कामयाब होंगे। दूसरे शब्दों में कहें तो पैसे की बरसात होगी। और यहाँ शनि से संबंधित चीज़ें, व्यवसाय आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। धार्मिक स्थानों की यात्रा से भाग्य में वृद्धि होगी। चंद्रमा की यह स्थिति आपकी सोच समझ में वृद्धि करेगी, यानी आपकी सोचने समझने का स्तर बढ़ेगा, निर्णय लेने में आसानी होगी और यात्राओं से अच्छा लाभ प्राप्त होगा, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, बंधु बांधवों से सुख प्राप्त होगा। अपने कार्य क्षेत्र में बड़ी सफलताएँ प्राप्त करेंगे और सर्वत्र विजय होंगे। कोई भी शत्रु, कोई भी विरोधी आपके सामने नहीं टिक पाएगा। यदि आपका कोई मामला अदालत में चल रहा है तो वहाँ भी परिणाम आपके पक्ष में आने की संभावना रहेगी। और यह समय वो समय होगा जब समाज में आपकी एक अच्छी छवि होगी, आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। वाणी में जितनी मधुरता होगी उतना ही व्यापार और व्यवसाय आगे बढ़ेगा। माता के साथ संबंध अच्छे होंगे, कार्य क्षेत्र का दायरा बढ़ेगा। जीवन में निश्चित रूप से बड़ी सफलताएँ प्राप्त करेंगे और बच्चों के साथ, परिवार के साथ समय बिताएँगे। साझेदारी में भी अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, प्रेम संबंध अच्छे होंगे, वैवाहिक जीवन मधुर होगा और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को कामयाबी मिलेगी और इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति भी मज़बूत होगी। पुरानी चली आ रही विवाद विवाद खत्म होंगे। परिवार में आपसी रिश्ते मज़बूत होंगे, एक दूसरे के प्रति सामंजस्य बना रहेगा। तो ये दो दिन आपके लिए बेहद खास होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।